Hello, good afternoon, नमस्कार। agriculture adda247 पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा नाम है डॉक्टर मीनाक्षी राठी और यहाँ मैं आपको मिलती हूँ अपने entomology mcqs के साथ। entomology mcqs जो हम ये सेशंस चला रहे हैं, ये हमने इफ़को को आ, जो है टारगेट करते हुए चलाया है। तो आपने अभी तक इफ़को का फॉर्म अगर नहीं भरा है तो फटाफट इफ़को का फॉर्म भर दीजिए। 15 अप्रैल इसकी लास्ट डेट है और 12 अप्रैल से आपके पेड बैचेस शुरू हो रहे हैं। फ्रॉम ट्वेल्थ अप्रैल आपके इफ़को के पेड बैचेस शुरू हो रहे हैं। तो अगर आप पेड बैच लेना चाहते हैं तो अड्डा 247 की वेबसाइट पर जाइए, अड्डा 247.com पर जाइएगा और यहाँ से आप जो है इफ़को का बैच ले सकते हैं। पंद्रह सॉरी बारह अप्रैल से इसकी क्लासेस शुरू हो रही हैं। तो इसके लिए भी आपको जो है रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरना होगा अड्डा की वेबसाइट पर जाकर। चलिए, तो ये थी आपके लिए इन्फॉर्मेशन। बाकी अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। And very good afternoon to Nancy Shailendra, Shashik, never watched before, Roshan Jha, very good afternoon to everyone. और भैया आज हमारी जो जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग की क्लास थी साढ़े ग्यारह बजे, उसमें मैं आप लोगों का स्कोर लेना भूल गई, मुझे याद ही नहीं रहा कि मुझे आप लोगों का टोटल स्कोर भी लेना है। तो कोई बात नहीं, आज की क्लास बिना स्कोर के सही, कल से मैं याद रखूंगी मुझे आप लोगों का टोटल स्कोर भी लेना है कि कौन हमारी क्लास में फर्स्ट आता है। ठीक है, तो चलिए अपनी जो प्रेजेंटेशन है वो शुरू कर लेते हैं। टाइम का अभाव है, है ना। और अगर अभी तक आपने अड्डा ऐप डाउनलोड नहीं की है तो ऐप डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा। आप प्ले स्टोर पर जाकर अड्डा का ऐप डाउनलोड करेंगे, इसमें अपना एग्ज़ाम चूज़ कर सकते हैं, बैंकिंग, एसएससी, एग्रीकल्चर, जिस फील्ड से आप एग्ज़ाम दे रहे हैं वो एग्ज़ाम चूज़ करिए ताकि उसी की नोटिफिकेशंस आपको मिले। उसके बाद आपके इसमें करंट अफेयर्स, जॉब अलर्ट्स, सारे आर्टिकल्स, नोट्स, सब्जेक्ट की क्विजेज सब आपको यहाँ पर मिलेगा और काफ़ी फ्री कंटेंट आपको मिल रहा है। जस्ट आपको कुछ नहीं करना है, प्ले स्टोर पर जाकर अड्डा की ऐप को डाउनलोड करना है। चलिए करते हैं जय माता दी अपने पहले क्वेश्चन के साथ। Sugarcane leaf hopper is controlled by release of lepidopteran parasitoid. Sugarcane leaf hopper, इनमें से इनका पैरासिटॉइड कौन है जो इसको जो है इसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकता है? तो बायो कंट्रोल में हम इसको यूज कर सकते हैं। एप्री क्या नाम, मेलानोल्यूका ग्रैनुल्यूसिस वायरस या फिर स्टर्मियोसिस इन्फेरेंस या फिर ट्राको ट्राइकोग्रामा काइलोनिस। भाई मेरे क्वेश्चन पढ़ने से पहले आंसर्स आ गए हैं, that's very nice. Tanuja says A, Subhashri says A.
ये सभी को पता है एफ्रिसियाना जो है इसका आंसर है। मीना भी आंसर दे चुके हैं, तो सभी का आंसर जो है बिल्कुल करेक्ट है। एफ्रिसियाना जो है इसका करेक्ट आंसर है, ये इसका पैरासिटॉइड है, इसीलिए इसको as a bio control use किया जाता है शुगर केन की क्रॉप में, राइट। चलिए देन नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका skeletonized tobacco leaf. Skeletonized tobacco leaf जो है वो किसकी वजह से होती हैं? एफिड की वजह से होती हैं, वाइट फ्लाई की वजह से होती हैं, टबैको कैटरपिलर की वजह से होती हैं या टबैको स्टेम गॉल की वजह से होती हैं। किसके कारण आपको स्केलेटाइज्ड लीफ जो है देखने को मिलती है टबैको के प्लांट में? Aphid, white fly, tobacco caterpillar या टबैको स्टेम बोरर। तो मीना चौधरी अपने ऑप्शन को जो है हमेशा लॉक करके भेजते हैं कि मेरा ऑप्शन बिल्कुल सही है मैम, इसको लॉक कर दीजिए। वेरी नाइस। चलिए Pavitra says C, Damini says C, Kirti says C, और uh, यहाँ पर आंसर क्या होना चाहिए? आ, <clears throat> बताइए फटाफट, सभी जो है सी आंसर कर रहे हैं। ओके, तो सी जो है आपका सही आंसर है। टबैको कैटरपिलर की वजह से आपको स्केलेटाइज्ड लीफ मिलती है, ठीक है। वाइट फ्लाई और एफिड की वजह से जनरली आपका क्या ये सेल सकिंग पेस्ट है, इनमें अपवर्ड कपलिंग कपिंग होगी या फिर ये एज अ वेक्टर यूज़ करेंगे तो इनमें मोज़ेक प्रेजेंट होगा, क्लोरोसिस होगा, इस तरीके के सिम्टम्स इनमें दिखते हैं। स्केलेटाइज्ड लीफ आपका जो है टबैको कैटरपिलर में देखने को मिलता है। तो सभी ने जो है सही आंसर किया है। आ, शारिक ने टू का आंसर डी दिया है, तो शारिक आप अपना आंसर करेक्ट कर लीजिएगा। Tobacco caterpillar is the right answer. Then T shaped marking on marble sized mango fruit, यानी कि मैंगो फ्रूट जब मार्बल साइज का होता है, छोटा सा होता है, तब उस पर टी शेप्ड मार्किंग होती है। At later stages feeding on cotyledons is characteristic symptoms of. और लेटर स्टेज पर ये जो इंसेक्ट है ये कॉटिलेडन्स पर फीड करता है, तो ये कौन सा इंसेक्ट है, ये कौन से इंसेक्ट के जो है आ, आपकी आ, ये आइडेंटिफिकेशन है कि ये ये उसमें होना चाहिए, ठीक है। एमरिटोडस एक्टिनसोनी, ड्रोसिका मैग्नीफेरा, स्टर्नोकाइटस मैग्नीफेरा या फिर इसकोपाइला सैनिये। भाई मुझे ना ये साइंटिफिक नेम्स बहुत बुरे लगते हैं, सच बता रही हूँ, मुझसे कभी याद नहीं होते हैं, आपसे याद हो तो देख लेना, ठीक है। तो बताइए फटाफट से, यहाँ पर Satyam says B, Shyamal says B, और कोई फटाफट?
फटाफट फटाफट। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या है? यहाँ पर आपका आंसर जो है सी है, स्टेनोकाइटस आपका आंसर है। मैंगो स्टोन विविल इसको कहते हैं। क्या कहते हैं? मैंगो स्टोन विविल। तो इसमें जो है टी मार्किंग्स आपकी बनती हैं, टी शेप्ड मार्किंग्स बनती हैं और आपका जो लेटर स्टेज पर जब ये फीड करता है तो कॉटिलिडन्स पर फीड करता है। तो ये दोनों जो आपके सिम्टम्स हैं, डैमेजिंग सिम्टम्स हैं, ये आपके मैंगो स्टोन विविल के सिम्टम्स हैं। Aarti has given answer C, तो आरती को जो है ब्राउनी पॉइंट्स मिलते हैं। बाकी जिन्होंने भी ए और बी आंसर दिया है उनका आंसर गलत है। चलिए, लेमन बटरफ्लाई का नाम क्या है? ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है। What is the name of a lemon butterfly? Lemon butterfly का नाम क्या है? Toxoptera citricida, Phyllocnistis citrella, Papilio demoleus या फिर none of the above. Lemon butterfly का नाम क्या है? What is the scientific name of lemon butterfly? Ankit says C, RK says C, Satyam C, Damini C. Yes, C is the right answer. Papilio demoleus जो है इसका साइंटिफिक नेम है। और लेमन बटरफ्लाई आप सभी लोगों ने देखी होगी, ब्लैक कलर की होती है, ग्रीन फ्लोरोसेंट से इस पे कलरफुल से गोल गोल मार्किंग्स होती हैं और काफ़ी सुंदर दिखती है। तो ये जो है आपकी लेमन बटरफ्लाई होती है। चलिए, बैगिंग ऑफ अनार फ्रूट्स, अनार फ्रूट्स की बैगिंग की जाती है पॉलिथीन कवर से, आ, किसके बचाव के कारण ये की जाती है, यानी कि किस इंसेक्ट से बचाने के लिए हम मैंगो सॉरी अनार के जो फ्रूट्स हैं उनको पॉलिथीन में बैग करके रखते हैं। Butterfly sucking moth, fruit borer, shoot hole borer या फिर फ्रूट फ्लाई। किस इंसेक्ट से बचने के लिए आपके जो फ्रूट्स हैं उनमें बैगिंग की जाती है, पॉलिथीन बैगिंग की जाती है? यहाँ पर आंसर आ रहा है फ्रूट बोरर फाइव डी और five D, Damini also says D, Kirti says D. तो यहाँ पर जो है आपका आंसर बटरफ्लाई सकिंग मोथ है। इसके कारण जो है इनकी बैगिंग की जाती है जब ये पेड़ पर होते हैं, ताकि इस इंसेक्ट से जो है आपके फ्रूट्स को बचाया जा सके। तो राइट आंसर क्या है? बटरफ्लाई सकिंग मोथ इसका आंसर है। चलिए, next is bunchy top appearance in grow up sugarcane due to formation of side shoots is caused by. Bunchy top appearance किसके कारण होती है आपके शुगर केन में? अर्ली शूट बोरर के कारण, टॉप बोरर शूट बोरर के कारण, वुली एफिड के कारण या फिर पायरिला के कारण। किसके कारण जो है बंची टॉप अपीयरेंस देखने को मिलता है? Sharik says A will be the answer. Okay, पिछले आंसर में पुरुषोत्तम ने सही आंसर दिया था और सभी ने डी दिया था। चलिए Ankit says B top borer, Satyam B, चलो ये दामिनी बी, तो बी जो है आपका सही जवाब है। टॉप शूट बोरर के कारण जो है बंची टॉप अपीयरेंस दिखाई देती है आपके शुगर केन में, तो इसको याद रखिएगा, bunchy top appearance in sugar cane is due to top shoot borer. Then stripping of sugarcane leaves minimizes the attack of. Sugar cane में स्ट्रिपिंग की जाती है वो किसके अटैक को कम करने के लिए की जाती है? Mealybug, pyrilla, early shoot borer या फिर टॉप बोरर। स्ट्रिपिंग क्या होता है कि साइड से जो है उसमें जो आ, फालतू के सकर्स आते हैं या आ, एक्स्ट्रा ब्रांचिंग और एक्स्ट्रा लीव्स जो आती हैं उन्हें काट दिया जाता है, उसे साफ कर दिया जाता है नीचे के पोर्शन को, इसको स्ट्रिपिंग कहते हैं। तो ये जो है स्ट्रिपिंग ऑफ शुगर केन आपके किसके अटैक को मिनिमाइज करने के लिए बनाया गया है? R K says A, Pavitra A, Ankit A, तो ये भी जो है ऑलमोस्ट सभी का आंसर सही है। आरती नहीं, B is the wrong answer. Shanti B गलत आंसर है। मिलीबग जो है आपका सही आंसर है। मिलीबग अक्सर आपके स्टेम पर नीचे की तरफ होता है, वाइट कलर का पाउडरी सा इस पर कुछ चिपका हुआ होता है और इसको जो आप कंट्रोल मेजर कह सकते हैं उसमें कल्चरल प्रैक्टिस में स्ट्रिपिंग का इस्तेमाल किया जाता है ताकि इसकी इन्फेस्टेशन जो है कम हो। तो mealybug is the right answer. Damage symptom of apple, I think this question is half, चलिए इसको स्किप कर देते हैं। Which pest which pest of potato attacks the tuber both in field and storage? कौन सा पेस्ट आपके पोटैटो का है जो फील्ड और स्टोरेज दोनों पर uh, ही कंडीशन में आपके पोटैटो को इफेक्ट कर सकता है? Which pest of potato can attack the potato in field and storage both condition? कल भी हमने इस तरीके का एक पेस्ट पढ़ा था और इस तरीके का पेस्ट जो है आ, बिल्कुल आ, किस में पढ़ा था हमने? पल्स में पढ़ा था, राइट। तो पल्सेस में भी एक इस तरीके का पेस्ट होता है जो उनको फील्ड कंडीशन और स्टोरेज दोनों पर ही जो है अटैक कर सकता है। चलिए आंसर आ रहे हैं नाइन का C C C C. So potato tuber moth is the right answer. Potato tuber moth जो है आपका सही आंसर है। आप सभी को वन वन मार्क मिलता है। ओके, Egg larval parasitoid, egg larval parasitoid Chelonus back blackburni is used to check the population of. आपका ये जो पैरासिटॉइड है ये इनमें से किसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करता है, चेक करता है? एग्रोटिस इप्सिलॉन को, फाइथोर्मिया ऑपरक्यूला को, माइजस पर्सिकेई को, या फिर नन ऑफ द अबव। बताइए आंसर आपका। जो काइलस ब्लैक बर्नी है ये इनमें से किसकी पॉपुलेशन को चेक करने के लिए as a bio control use किया जाता है? Rakesh says B, Pavitra says A, Shanti says B. तो Satyam says she, C, sorry not she, Damini A, Ankit A. तो यहाँ पर जो है आपका काइलोनस ब्लैक ब्लैक बर्नी जो है आपका बी, आई थिंक इसका राइट आंसर होना चाहिए बी, uh, की पॉपुलेशन की कंट्रोल uh, के लिए इसको यूज़ किया जाता है। चलिए, minimizing the skeletonized uh, skeletonization of cabbage leaves are the characteristic symptoms of. Skeletonized uh, cabbage uh, की जो कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम इनमें से किस इंसेक्ट का है? डायमंड बैक मोथ का है, कैबेज बोरर का है, पेंटेड बग का है, या फिर none of the above. Skeletonized leaf आपको किस में देखने को मिलती है? Meena says A, Kirti says B, Satyam says A, Rakesh says A, Ankit A. काफ़ी सारे ए को वोट मिल रहे हैं, वेरी नाइस।
ए जो है आपका करेक्ट आंसर है, A is the correct answer. Diamond back moth की जो है माइनिंग uh, इसमें जो है पर्टिकुलर सिम्टम होता है डायमंड बैक मोथ का। तो ऑलमोस्ट सभी बच्चों ने करेक्ट आंसर किया है। परवीना ने आंसर सी दिया है बस, और आ, जितेंद्र आपका जो IFFCO का पेपर होगा बच्चा वो सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में ही होगा, आ, तो इसमें हिंदी में बताने का कोई सेंस नहीं बनता क्योंकि आपका पेपर जो है पूरा इंग्लिश में ही होगा। ओके, चलिए। BT cabbage is developed against, BT cabbage किसके अगेंस्ट डेवलप की गई है? डायमंड बैक मोथ के, कैबेज बटरफ्लाई के, एफिड के या फिर पेंटेड बग के? बीटी कैबेज, बीटी कॉटन अभी तक आप सभी लोगों ने सुना था। बीटी कॉटन हम जो है आपके बॉल वॉर्म्स जो होते हैं, जो बॉल के अंदर फीड करते हैं, लेपिडोप्टेरन्स फैमिली से बिलोंग कर, ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, उन सभी को कंट्रोल करने में काम आ रहा था। तो उसी तरीके से बीटी कैबेज भी <coughs> डिज़ाइन हुआ है। तो बीटी कैबेज किस पेस्ट के अगेंस्ट डिज़ाइन हुआ है? Shailendra says A, Bhumika A, Ruhi A, Pavitra A, Sandhya, Shivansh, Kirti सभी ए को वोट कर रहे हैं। वेरी नाइस। तो ए जो है आपका सही आंसर है, डायमंड बैक मोथ ही है जिसके खिलाफ बीटी कॉटन बनाया गया है, सॉरी बीटी कैबेज बनाया गया है। हालांकि ये हमारे कंट्री में अलाउड नहीं है तो इसको हम ग्रो नहीं कर सकते, हमारी कंट्री में कोई भी एडिबल्स अलाउड नहीं है जो ट्रांसजेनिक हो, लेकिन जिन कंट्रीज़ में अलाउ है वो इसको ऑफकोर्स उगा सकते हैं। तो सभी लोगों ने ए आंसर किया है, जस्ट uh, कुछ ही लोगों ने जो है गलत आंसर किया है। चलिए, Gummosis and crown topping in coconut are due to, gummosis and crown topping यानी कि आपका जो है क्राउन टॉपिंग और गमोसिस किसका जो है डैमेजिंग करेक्टर है? राइनोसेरस बिटल का है, रेड पाम वीविल का है, ब्लैक हेडेड कैटरपिलर का है या फिर कोकोनट माइट का है। गमोसिस यानी कि एक चिपचिपा पदार्थ जो है आपको इसकी बार्क पर अक्सर देखने को मिलेगा, ये ड्यू टू गमोसिस होता है, है ना। तो ये जो कैरेक्टरिस्टिक है ये किस इंसेक्ट की वजह से है? Rhinoceros beetle, red palm weevil, black headed caterpillar या फिर कोकोनट माइट।
चलिए, तो ये इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है आपका red palm weevil. Red palm weevil जो है आपका इसमें आंसर है। तो इसमें आंसर आपका रेड पाम वीविल है। आई थिंक काफ़ी कम लोगों ने सही जवाब दिया है। Ankit says A, Jitendra D, Ruhi A, Kirti D, Rakesh A, Sharik has given C, B I think किसी ने नहीं दिया है, तो ये सभी का गलत हो गया है। Uh, सभी ने जो है इसका आंसर आपको क्या किया है, ए बी सी डी सब जगह पहुंच गए हैं, बस बी पे कोई नहीं पहुंचा है। B is the right answer. चलिए, which one of the following pest is an introduced pest of coffee? इनमें से कौन सा पेस्ट है जो कॉफ़ी का पेस्ट है और इंट्रोड्यूस्ड पेस्ट है, मतलब किसी और जगह से इंट्रोड्यूस हुआ है? Green bug, berry borer, stem borer या मिली बग। इनमें से कौन सा कॉफ़ी का पेस्ट जो है आपका इंट्रोड्यूस्ड पेस्ट है? Which pest of coffee is introduced pest? Green bug, berry borer, stem borer, mealybug. B B B, Rakesh D नहीं होगा बच्चे, दीपक ए भी नहीं होगा, जितेंद्र ए नहीं होगा। B is the right answer. आपका जो बेरी बोरर है ये आपका इंट्रोड्यूस्ड पेस्ट है और ये अफ्रीका का जो है नेटिव पेस्ट है। अफ्रीका का नेटिव पेस्ट है, अफ्रीका का रहने वाला है, हमारे यहाँ तो घूमने फिरने आया था, यहीं बस गया, बात अलग है, ठीक है। तो ये आपकी जो कॉफ़ी है इसका काफ़ी इम्पोर्टेंट और काफ़ी वैसा पेस्ट है जो हार्म का, काफ़ी पहुंचाता है कॉफ़ी की उस आ, आपकी क्रॉप को। और बोरर से ये मत समझना कि लेपिडोप्टेरा फैमिली से है, इट्स अ बिटल, ये एक बिटल है जनरली जो आपकी कॉफ़ी को हार्म पहुंचाती है और अफ्रीका की ये नेटिव है। चलिए, then which of the following pair is not correctly matched? इनमें से कौन सा पेयर जो है करेक्टली मैच्ड नहीं है? पोटैटो ट्यूबर मोथ की डैमेजिंग स्टेज ग्रब्स होती है, राइस वीविल की डैमेजिंग स्टेज जो है ग्रब एंड एडल्ट्स होती है, पल्स वीविल के डैमेजिंग स्टेज ग्रब्स होती है, या लेसर ग्रेन बोरर की डैमेजिंग स्टेज जो है ग्रब्स एंड एडल्ट होती है। Which of them is not correctly match? इनमें से कौन सा सही मैच नहीं है? Question number 15.
C A A A A, yes, A is the right answer. Potato tuber moth, potato tuber moth में ग्रब्स होते ही कहाँ हैं भाई, इसमें लार्वे होते हैं, ठीक है। तो इसमें लार्वे होते हैं, ग्रब्स होते ही नहीं हैं। आ, तो आपका जो है ये मिसमैच्ड है या गलत है कह सकते हैं। Which one of the following is not correctly matched? Again, uh, rice weevil का scientific name Sitophilus oryzae, pulse beetle का scientific name Helicoverpa armigera, lesser grain borer का साइंटिफिक नेम राइजोपर्था डोमिनिका, या खपरा बिटल का scientific name Trogoderma granarium. Which of the following is not correctly match? ये काफी आसान क्वेश्चन है, तो ये फटाफट से बताइए। Which one of them is not correctly matched? Pavitra says B, Sandhya says B, Damini B, Ankit B, Subhash Shri B, Ruby B, Ankit B, सभी बी बी। तो हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा तो बहुत ही फेमस पेस्ट है, इसको सब जानते हैं क्योंकि ये सब क्रॉप्स पर फीड करता है, तो सभी को पता है कि ये पल्स बिटल का नाम तो नहीं है। So of course B is the right answer. Which one of the following is a secondary pest of a store, uh, storage pest? Storage pest का secondary pest कौन सा है? Storage pest के दो टाइप के पेस्ट होते हैं, primary pest and secondary pest. इनमें से कौन सा जो है सेकेंडरी पेस्ट है? Long headed flour beetle borer, flat grain uh, beetle और saw tooth grain beetle. Which one of them is the secondary pest of stored grain pest? जब आप अपनी क्रॉप का हार्वेस्ट करके घर पे लेकर आते हैं और उसे स्टोर करते हैं, उस टाइम पर जब इंसेक्ट उसको अटैक करते हैं तो वो कौन से इंसेक्ट होते हैं? वो स्टोर्ड पेस्ट इंसेक्ट्स होते हैं। तो 17 का आंसर सभी लोग जो है डी दे रहे हैं फटाफट से, and yes D is the right answer, all of the above. आपके तीनों ही इंसेक्ट जो है ये सेकेंडरी पेस्ट है स्टोरेज पेस्ट ग्रेन के, ठीक है। तो ये जो है आपका बिल्कुल सही सही आंसर है। तो आज का हमारा क्वेश्चन आवर खत्म हो गया है, कल मिलेंगे और नए क्वेश्चंस के साथ और खूब सारे क्विज के साथ। तब तक अपना फाइनल स्कोर मुझे अपना बता दीजिए, किसने कितना स्कोर किया है, ताकि हम देखें हमारी क्लास का टॉपर आज कौन है। चलिए, तब तक आप लोगों को इफ्को का बैच पता ही है, अड्डा ने आपका इफ्को का बैच रिलीज कर दिया है जो कि 12 अप्रैल से शुरू हो रहा है। तो अगर आप इफ्को की तैयारी कर रहे हैं, you can buy the batch from Adda 24/7 की वेबसाइट पर आप जो है अपना इफ्को का बैच बाय कर सकते हैं। 12 अप्रैल से इसकी क्लासेस शुरू हो रही हैं। चलिए, अरे स्कोर बताइए। थैंक यू मैम, क्या होता है अपना स्कोर तो बताओ, तब तक मैं, मैं आ, आपको ये सब बता रही हूँ। Type your scores.
हमने सत्रह क्वेश्चन किए हैं, सत्रह क्वेश्चन में से किसके कितने मार्क्स मिले हैं? सेवनटीन क्वेश्चंस में से किसको कितने मार्क्स मिले हैं, फटाफट बताइए। डिस्क्लोज नहीं करना चाहते क्या? चलिए, अंकित ने तो अपना ईमानदारी से बता दिया है, उनके फोर्टीन मार्क्स आए हैं सेवनटीन में से, which is a good number, क्योंकि entomology थोड़ी तो डिफिकल्ट होती ही है यार। नेवर वॉच्ड बिफोर के बारह हैं, तो पवित्रा के भी चौदह हैं, uh, दामिनी के चौदह या पंद्रह, शी इज़ कंफ्यूज्ड। चलिए, तो अभी तक हमारे टॉपर के जो हैं चौदह मार्क्स चल रहे हैं, राइट, फोर्टीन मार्क्स। पुरुषोत्तम कह रहे हैं वो लास्ट में आए हैं। <laughs> कोई बात नहीं, लास्ट में आए हैं। चलिए, तो अभी जो हमारे टॉपर हैं उनके फोर्टीन मार्क्स हैं, जिसमें अंकित, पवित्रा और सत, आ, दामिनी जो हैं शामिल हैं। तो अंकित, पवित्रा और दामिनी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, आज की क्लास के टॉपर आप बन गए हैं, राइट। तो ऑलमोस्ट जो है आ, के चलिए कोई बात नहीं, जो लास्ट में आए हैं वो रेस्ट करें, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलिए आठ बजे जो है अब मिलते हैं बायोटेक्नोलॉजी की क्लास में, जिसमें आज मैं आप लोगों को जीन ट्रांसफ़र के मेथड्स करवाने वाली हूँ। तो बायोटेक्नोलॉजी की क्लास में ज़रूर आइएगा आठ बजे, और जीन ट्रांसफ़र मेथड्स वहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा, और कोई भी बैच खरीदना हो तो कोड आप यूज़ कर सकते हैं वाई फोर फोर एट, हर स्लाइड पर लिखा हुआ है, रोज़ रोज़ क्या बताना, तो वाई फोर फोर एट कोड को जो है आप यूज़ कर सकते हैं। You will get seventy seven percent discount on all Adda packages. किसी भी तरीके के आप पैकेज लेते हैं उन पर आपको डिस्काउंट मिलता है। चलिए, good bye and take care.